हेलो दोस्तों सारे वाईयान राम राम कैसे हो तो दोस्तों मेरे न्यू विलोग में आपका हार्दिक स्वागत है तो दोस्तों यह बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम जा रहें नेजा चड़ाने के लिए खेरे वाली माता पर है जो कि यह माता का मंदिर फत्याबास से मडायना गाउं के पास है और वहाँ पर जाते हैं विलोग में बने रहें बहुत इंट्रेस्टिंग विलोग है दोस्तों और काफी मौ जाने वाली है मेरे काफी फ्रेंड और घरवाले मेरे पूरी फैमिली रिष्टेदार वगेरा सब लोगों से आपको आप देख सकते हो पास ब्लॉग में बने रहें निकलते चलो तो दोस्तों जो जो हमारे साथ मंदर पर जाएगा नेजा चड़ाने के लिए उनके लिए खाना बन रहा है और यह बड़े बैया आटा लागा रहें पूरीयों के लिए और यह हमारी ताई जी ताई जी को राम और यह देवो सबजी के लिए टमाटर काट रहा है आप देख सकते हो और इस रूम में मेरी बेटी बैटी है और यह बहुने में और परात में बूंदी रखी है यह नेजा रखा हुआ है आप देख सकते हो यहां से वहां तक कितना बड़ा है अब इसकी सजावत होगी और इससा जाए जाएगा इस पर खिलोने बगेरा लगाए जाएगे उसके बाद में हम निकलेंगे यह मेरा मकान है और जंडा देखो काफी बड़ा है बहुत बढ़ा है कमझे क्यामन फटका है और यह मेरा मकान है गर के अंदर कोई भी नहीं है पावन का चुका यह बुस पव लेट हो गया बड़े भाईयाने और जगविन ने काफी अच्छा सेटप बनाया है आप देख सकते हो दस पेटिया लगी हुई है बहुत तगड़ा सेटप है भाई मज़े आने वाले बिलोग में बने रहे हैं बस यह खड़ा है दूसरा ट्रेक्टर इसमें जाएंगी लेडी बच्चे सभी रिष्टेदार घरवाले पूरी फैमली जाएगी इसमें यह दूर दूर से बुलाएंगा है अलवाई तीन तीन सर रुपी यह जाड़ी पर हमारी बावी और दीदी इनकी तरफ केमरा कर देओ तो देखो दोस्तों नेजा बिल्कू सज के लीड़ी हो चुका है आप देख सकते हो किलोने बगएरा मूर्तिया बगएरा रूमाल बगएरा सारी चीज है सेट बिल्कूल कितना इंट्रेस्टिंग लग रहा है बहुत प्यारा लग रहा है आप देख सकते हो और यह जीजा जी गड़ी हुए मानु को लेकर और यहां पर हो रही है टेक्टर की दुलाई बड़े वहां ने टेक्टर दोके न्यू कर दिया और जन्नेटर की आवाज पर डांस करेगा अरी सदेखो केसे कर रहा है वाओ अब भी चल गया टेक्टर का और यह विसाल चाहार कच्छा चार जो की चार किलास में हो गया फैल अब यहां पर यह देखो पेटी अब लुकुल सेट और यह हमारा सबसे पूदमी बालक जतिन यह देखो केसे लटका हुआ अब फैमिली पूरी नेजा की पूजा कर रही है आप देख सकते हो भावी बगयरा दीदिया भी है मम्मी पापा सबी लोग पूजा कर रहे हैं हमारे साथ जाने वाले हैं आप देख सकते हो काफी वीड़ है और माहौल बहुती प्यारा है यहां पर और यह हमारी भावी फोटो के जाने में हो गई है ब्यस्त और हम भी पूजा करने के लिए हो गई हैं भाईया तैयार पूजा करके अभी निकलते हैं यहां से और गई चलो दोस्तो अब आगे बढ़ते हैं वे लोग को इसकीप ना करें और हम निकल चुके नेजा को लेकर टेक्टर की तरफ आप देख सकते हो काफी लोग लगे हुए हैं काफी बारी है आई बोल को प्रें सद्दार बेल को अगे अगे टोड़ा जाने को अगया anti ंगया थे ना कि अगया उना धोड़ा है गोली सच्चे दरभार की जै केरे वाली माता की जै यह जी जाजी पीछे लगे हुए हैं और मैं बीच में लगा हुआ हूँ अब डेक्टर पर हम नेजा को रखेंगे कुछ बजन आएगा पेटियों पर कुछ आएगा आगे वाले सेबर अमन चल गया चलो चलो रखो रखो और बैया भी चल गए अब इसे रख देंगे और बान देंगे रस्षे से जो की यह गिरेना दोस्तो बिलोग अच्छा लग रहा हो तो दोस्तों में सेर जरूर कर देना माता रानी की किरपा से अमन किस से बाते कर रहा है भाई गाउं में काफी माहौल है काफी भीड लगी हुई है और ये सभी लोग जाने के लिए तयार है वो टिंकु भईया कड़े अपने गर के दरवज्जे पर ये को डांस भी चालू हो चुका है पर ये तयार है पोची को कहीं जगए नहीं मिली तो पेटी उपर बैट गया है पोची गाम लगे जागी नीच उतर रहा और हम निकल चुके हैं और हम आ चुके हैं रावली मंदिर के पास एम जी रोड कर साउंड बज़ रहा है काफी तेज और यह मेरे दोस्त सौरब भाई यासु भाई देविस भाई और आप सौरब भाई नब बड़े बाल कर ले हैं लड़कियों जैसे लग रहे हैं बिलकुल और यह हमारा सूरज यह भी आया हमारे साथ में आई लव आगरा के पास हम पहुंश चुके हैं और यह हमारे आगरा में मेट्रो चालू हो चुकी है दोनों टेक्टर फुल रप्तार में चल रहे हैं काफी जोर से काफी मजा आ रहा है साउंड बज़ रहा है पुबिक में यह को उच्छी डांस कर रहा है ट्रॉली में मज़े दिख गया और कि इतना ब्यूटिफुर नजारा लग रहा है यह आगरा की मेट्रो है जो कि अभी चालू हुई है काफी इंट्रेस्टिंग भी हुए दोस्तों और यह देको सामने से टेक्टर आ रहा है यह हमारे बड़े वहिया चला रहे हैं पापा भी बैटे है साथ में सब फैमिली देको पाउच लेने के लिए रूली में जो बंदे बैटे उनको भी बहुत जोरों से प्यास लग रही है विज्जो भाईया पीके फिल्म के बिल्कुल लग रहे हैं आमिर खान पाणी पाउचों के लिए ऐसे भग रहे हैं फिज्जेसे कितने दिनों से पानी नहीं मिला इन लोगों को और वह या हमाया तो गलोफ फूप को है बोले बोले के नहीं या मोज ले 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 के नहीं या और दोनों टेक्टर आपस में एक दूसरे के करीब हैं और हम बाईक पर बैटे हुए हैं तीन बाईक दो टेक्टर एक इको अरे भाई या तूप तो भाई काफी तेज लग रही है और कभी कभी मौसम टंडा भी हो जाता है अर्टेक्टर बुलकुल अच्छी तरीके से मस्त चल रहे हैं और यह मनोच यह भी हमने राष्टे में से अपनी बाईक पर बिठा लिये हैं यह रहते हैं कलाल खेरिया के पास तो सड़क बिलकुल खाली है पांसा मोटा भाई सौरब भाई ने तो मजे डाल दिये और हम रुक चुके हैं यहां पर तो काइस काफी परेशान होगें बैक चला चला कर काफी दिर से बैक चला है दी में दी में सभी लोग आ चुके हैं और यहां पर हमने 10 मिनट का रेस्ट करा है और मंदिर पर जाने वाले बास तोड़ी दूर और रहे गया है बस तो नरेंद भाई के टेन के होने में मेरे पॉलोवर होने वाले टेन के गाइस मम्मी कले देखले दसाजार पापन ते कह क्या दो, कि अपले व्हां टो का रहा है इता जान।बेश Ma सब्सक्टर्बेश सब्सक्के पलागे धरे वाले लोग मैं पाले ची आहले जागे होने वाले गाले बाले अंचे और प्यान। कुछी का माहुल है डांस कर रहे हैं सभी लोग गाना चेंज हो रहा है दोस्तों डीजे बंदे नहीं गया आप सोच रहे हैं कि डीजे बंद हो गया अभी चालू हो जाएगा तुबारा से देवेस भाई क्यों सर्मा रहे हो और हमने अपनी पुरानी अरकत कर दी है चालू आतों पर खड़े हो चुके हैं तुम कहूं तो कहला देवी पैदल चला जांग मैं ऐसे भाई का गई बंद ही दूसरा टेक्टर भी आ गया जो थोड़ी मतलब एक किलो मेटर पीछ रह गया था और सब साथ में खड़े हो गए हैं पुल के नीचे दोस्तो हम आ चुके हैं मंदिर पर आप देख सकते हो एक आणटी पर देवी आ गई हैं बोलो सच्चे दरवार की जै खेरे वाली मैया की जै दोस्तो आज से 6-7 साल पहले यहां पर कुछ भी नहीं था अब तो काफी लोगों ने यहां पर बैठने उठने के लिए काफी बंदो वस्तियाग हुआ है विवस्ता करी गई है यह दरमसाला बना दी है और पानी की टंकी बगेरा काफी मतला बहुत सुधा हो चुकी है पहल पर काफी बड़ा नेजा है बारी भी है और मेला लगता है आप देख सकते हो ठीकिया बगेरा जलीवी बगेरा सारी चीज है मलब मेला देखो आज तो मतलब नौमी नहीं है अगल कल ती नौकल नौमी है हम आज एक दिन पहले आ चुके हैं इसलिए आपको बीड़ कम लग नहीं है और यह नेजा के लिए मतलब सब तयार हो गए है और अभी हवन होगा डांस भी होगा खाना भी किलाएंगे सबी लोगों को अब देखो नेजा को बिलकुल खड़ा कर दिया गया है और काफी पूच आए देखो देखो पूलिय सच्चे दरवार की जै केरे वाली मैया की जै काफी बड़ा है और काफी लोग लगे हुए है और हवा काफी तेज चल रही है मतलब जंडे का जुकाव कभी उधर हो जाता है कभी उधर हो जोता है तो काफी दिक्कत हैं आ रही है और देखो जंडा कितनी अच्छी सब्सक्राइब काफी तरीके से लहर आ रहा है और सभी लोग लगे हुए है और मजे भी आ रहे है और पासु भाइय हो मैं यूं साथ मैं हो के ड़न है बोलिये केरेवाली मैया की जै कि सच्चे दरवार की जै कि दोस्तों फुल मजे आ रहे है और विलोग आपको अच्छा लग रहा है तो दोस्तों इसकी बिल्कुल ना करें दोस्तों में सेयर करतें यह मातारानी का मंदर है पहले मतलग कुछ भी नहीं था यहां पर काफी सच्ची देवी है फत्याबाद से कुछ 15 किलो मीटर पीछे एक मडायना गाउं है सिकरारा रोड जो कि वहां से सीधा रास्त अगया हुआ है और बहुत सच्ची देवी है अब यहां की तैयारी हो रहे है मम्मी पापा मौसी बगएरा सभी लोग बैटे हुए पूरी फैमली अवन की तैयारी हो रही है हवन करने के बाद में नेजा को चड़ाया जाएगा काफी बेड है और यह देवी मा का मंदर है आ आपको दर्सन कराते हैं बोली ये खेरे वाली मैया की जै ये दीवी है आप देख सकते हो माता रानी और सौरभ भाई ने कॉमेडी कर दिया चालू डांस कर रहे हैं सौरभ भाई और जंडा देखो काफी उंचा लेरा रहा है दोस्तों सभी लोगों ने हवन कर लिया है नेजा भी आ चुका है नेजा की पूजा करके और बोला नारियल चड़ाकर अभी मंदिर पर चड़ाएंगे नेजा को और देख सकते हो आप देवी माता की मूर्ती दिखाता हूं में आपको यह खेरे वाली माता हैं जो की नीचे देवी आएंगे यही है बोलिये सच्चे दरवार की जै और यह नेजा चड़ा रहे हैं सभी लोग अपने नेजे को मतलब मंदिर के पीछे दीवाल है उसी के सारे से मतलब खड़े होते हैं यह और यह दावत चालू हो गई है बंडारे में बूंदी पूरी सबजी और मतलब हम गरसी बना कर ले गए अपने शुरुवात में देखे होंगे और हम चले जमना की तर हृह अभी दाला करते हैं जमना की अभी खिरुवात मी अचालू हुआ यह था आ शुरुआ है यह दोस्तों आया मारे ले ले लेग्र नेक्दाख्णुरुआ है सबस्ताना का तालिकर अगे शुरुआ अब देख सकते हो यह नेनी तार का फाणी ओजिए गोवा का भीच वहां से आ रहा है जमना जी काफी अच्छा ना जा रहा है दोस्तों देख सकते हो यह पता नहीं कहां से आ रहे है करन अर्जुन पिचर सायद यहीं पर बनी है और वह मातारानी का दरवारे मंदिर जो के भी नेजा बेजा चड़ा कर आ है जंडा और यह जा रहे हैं को सच्छे रवार की जो दोस्तों जमना जी मैं कम पानी है इसलिए मैं नानी रहा हूं अगर ज्यादा हुता तो मैं इधर से उधर पहुंच जाता तेर के बहुत अच्छा तेरता हूं मैं मैं और एक मिनटमें पांस किलो मीीटर में से बहुती है निकल जाता हूं मैं अगर नहीं को यह दोनों के दोनों टकलिए पिला रहे हैं पानी दोस्तों विलोगों बने रहे हैं मेरा डांस आने वाला है आप देख सकते हूँ चालू एक दो तीन मागे देख सकते हैं मेरा रहे हैं मेरा रहे आनी जँई हुआ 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 को देख दोने पिलोगों पानी जब दोनी यह आप दोनी वालगों दोनी पुल्वारी देगे दानी अप्राण गाचन दीने साथ गाची प्रमाता पुल्पतक भईया गेता अब के रही ये घूजर के की हुई दिवानी आगाई आद याद किराउपानी ये सावी ये घूजर के की हुई दिवानी आगाई आद याद किराउपानी और हमने डांस कर लिया बहुत वह थे कुई दोस्तो ब्लोग को करते हैं यहीं पर समाप तो ब्लोग अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शियर कर देना जो चैनल पर नूँ है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन दबाना ना भूले जिससे आगे की आने वाली वीडियो के आपको नोडिपिकसर मिलती रहे तो दोस्तो वाई मिलते नेक्स्ट वीडियो में